तो नाइन में है find the position vector of R which divide the line joining the point P Q. तो भैया पी पॉइंट है, एक क्यू पॉइंट है, और इनके position vector दे रखे हैं, मतलब पी वेक्टर आपको दे रखा है, पी का position vector दे रखा है टू ए प्लस बी, और क्यू है आपका A minus three B. Externally in the ratio one is to two. अब गलती क्या होती है बच्चे, यहाँ आर ले लेंगे। अब आप बताओ अगर ये वन इज टू टू है तो ये लेंथ वन और ये लेंथ टू हो सकती है क्या? बताओ, कॉमन सेंस लगाओ, इधर वन इधर टू, भाई रेशियो जब भी होता है ना वो कहां से होता है, एक इस पॉइंट से लेंथ यानी कि, और एक इस पॉइंट से लेंथ, यही रेशियो में होती है। तो ये वन और ये टू हो सकता है, उल्टा है ना, तो ये नहीं हो सकता है। तो इस बात का ध्यान देना होगा कि आर पॉइंट पक्का यहां है, ठीक है, एक्सटर्नल है ना, आर पॉइंट यहां है, तब ये हो सकता है कि ये एक्स है तो ये टू एक्स है, तभी तो ये वन रेशियो टू आएगा। बताओ अगर ये एक्स है ये टू एक्स, तो अब रेशियो देखोगे तो टू एक्स आ जाएगा, मतलब एक्स और ये टू एक्स। अगर एक्स से कुछ कंफ्यूजन है तो ये माइंड में सोचो कि ये वन है और ये टू है, हालांकि ये रेशियो में है, लेंथ नहीं है, तो बस मैं समझाने के लिए वन और टू लिख रहा हूं इधर कि आप सेक्शन फॉर्मूला सही से लगा लें, क्योंकि एम और एन लेना होता है ना इसलिए। तो ये अगर वन है तो ये टू है, आप ये मान चलो लेंथ लोगे तो वन एक्स और ये टू एक्स है, तो अब सही लग रहा है। अच्छा, तो अब आर पॉइंट कैसे निकालें? अब सेक्शन फॉर्मूला में पता भी है, M B minus section formula याद है क्या होता है, M B vector minus N A vector upon M minus N. लेकिन मैं कहूंगा ये फॉर्मूला रखा का रखा रह जाता है अगर आपको ट्रिक से या आपको किसी दूसरे तरीके से नहीं पता। अब लगा लो इसमें फॉर्मूला, अब खुद समझ में नहीं आएगा यार किसका किस में करें मल्टीप्लाई, ठीक है, समझ रहे हो, किसका किस में करें खुद समझ में नहीं आएगा। तो अब आपको ये देखना है कि किसका हमें किससे मल्टीप्लाई करना है, ये चीज समझनी पड़ेगी। तो देखो आपको जब मैंने फॉर्मूला बताया तो मैंने एक चीज समझाई थी, जैसे ये अगर ए है और ये बी है, इंटरनल का थोड़ा सा देख लेते हैं, एम और ये एन होता है, और इधर हमारा मान लो अगर एक्सटर्नल पॉइंट इधर होता आर और एम रेशियो एन ही होता, तो हम बोलते एम बी, क्या बोलते एम बी। अब यहां पे जो एम है, मतलब एम किसको बोल रहे हो आप, जो वेक्टर दूर है, देखो इधर एम कहां है, जो दूर है, तो यहां पे हमारा आर पॉइंट से दूर कौन है, क्यू है ना, तो ये हमारे लिए एम हुआ, ये हमारे लिए एम हुआ यानी टू हो गया। अगर आप इस तरीके समझो जैसे मैं समझा रहा हूं, ठीक है, एम का मल्टीप्लाई किसमें होता है, बी में, यानी पास वाले वेक्टर में, तो आर से पास कौन सा है, पी वाला, यानी टू का multiply two A plus B में करना है, ठीक है। अच्छा हम निकाल के रहे हैं आर का position vector by using section formula, तो अगर आप इस लॉजिक को पकड़ गए तो हो जाएगा। अब बीच में क्या होता है, माइनस, अब तो समझ में आ ही गया होगा, वन का मल्टीप्लाई किसमें होगा, इसमें होगा, ए माइनस थ्री बी, upon two minus one. समझ में आया? फिर सुनो ध्यान से बात, जब हम ऐसा फिगर बनाते हैं और हम ये बोलते हैं कि ये ए वेक्टर है, इधर बी वेक्टर है और यहाँ आर है मान लो, ठीक है, मतलब हमें, अगर मैं थोड़ा अच्छे से समझा दूं, रुक जाओ, अगर ये ए है और ये बी है और बाहर कोई पॉइंट आर है, तो अगर ये एम है इधर तो ये एन होता था, लेकिन ऐसे लिखने में थोड़ा समझ में नहीं आता है, लिखते तो हम ऐसे ही है एम रेशियो एन मान लो, ठीक है। तो हम क्या सीखा है कि जो दूर है, यानी दूर मतलब ये ए, तो दूर वाले का मल्टीप्लाई इस पास वाले से, एम बी, देखो ये बीच में माइनस, फिर पास, एन का मल्टीप्लाई पास वाले, एन ए में इससे करते हैं, यही तो है मतलब एम का मल्टीप्लाई हो रहा है इस वाले से, ठीक है, जो पास में है इस आर से। तो ऐसी मैंने जो दूर लेंथ थी, मतलब ये जैसे यहां पे दूर की लेंथ कौन सी है, एम है ना, तो एम का मल्टीप्लाई बी वाले से यानी पास वाले वेक्टर से, तो टू का मल्टीप्लाई किसमें, पास वाले वेक्टर से। तो वो लॉजिक अगर आप पकड़ पाओ तो चीज समझ में आ जाएगी, नहीं तो फॉर्मूला आप लगाने में इस वाले क्वेश्चन बहुत दिक्कत हो जाएगी, ठीक है, बीच में माइनस, फिर तो आप समझ ही जाओगे, ठीक है। चलो इसको सॉल्व कर देते तो कितना आ जाएगा, two into two four A vector plus का two B vector minus A vector plus का थ्री बी वेक्टर, माइनस का ए वेक्टर प्लस का three B vector upon two minus one तो वन होता है, तो ये कितना आ गया, four plus four minus one three A vector, और हमें आर ही तो निकालना था, थ्री ए वेक्टर ये फाइव बी वेक्टर, इतना आ गया हमारा आर। चेक कर लेते हैं, three A plus five B, ठीक है। अब इसमें एक और पार्ट है, बोला P is the mid point of R Q, तो आर क्यू लेके मिड पॉइंट वाला फॉर्म लगा देते हैं, अब इसको हटा देते हैं। अब देखो आर हमारा आ चुका है, आर कितना आ गया, आर आ चुका है three A plus five B. तो अगर मुझे पी पॉइंट, अब हम मान लेते हैं कि वो नहीं पता है, और पी पॉइंट को अगर हम मिड पॉइंट मान लें एम वेक्टर, तो वो क्या होना चाहिए, क्योंकि हमें प्रूव करना पी मिड पॉइंट है, तो हमने एम ले लिया, तो हमें किसका मिड पॉइंट निकालना, आर और ए का, तो निकालते हैं। तो मिड पॉइंट फॉर्मूला क्या होता है, आर प्लस ए दोनों को ऐड करना है, अपॉन से टू कर दो, तो आर कितना है थ्री ए प्लस का फाइव बी, और ये कितना है, sorry R plus Q not A, R और क्यू के बीच का है ना मिड पॉइंट, तो क्यू वेक्टर, तो क्यू वेक्टर कितना है, इसको अगर मैं क्यू वेक्टर दे दूं नाम इसको, तो ये है ए माइनस का थ्री बी, Upon two. Three A plus A four A हो जाएगा, five A minus three A कितना हो जाएगा, टू ए हो जाएगा, टू बी हो जाएगा, five B minus three B upon two. Two से डिवाइड करेंगे तो आएगा ये टू ए प्लस का बी वेक्टर। क्या ये मिड पॉइंट और ये पी सेम है? तो लिख दो लास्ट में line, P is the mid point of R की। तो सेम आ गया ना, टू ए प्लस बी और ये टू ए प्लस बी, ठीक है। तो इसको नोट कर लो अच्छे से, और आप कमेंट सेक्शन बताना आपको ये लॉजिक समझ में आया कि नहीं आया, और आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है अभी तक, ठीक है।